सब्सक्राइब कीजिए MS Jadoun YouTube चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे आपका डेटा बिल्कुल भी खत्म नहीं होगा। आपके यदि 1.5 जीबी डेटा आता है तो आप उसको पूरे दिन चला सकते हैं, खत्म ही नहीं होगा। चाहे आप कुछ भी देखो, वीडियो देखो या कुछ भी देखो, बिल्कुल भी खत्म नहीं होगा। आपका 1.5 जीबी डेटा पूरे दिन चलेगा, खत्म नहीं होगा जल्दी से। तो दोस्तों ये ट्रिक आज बताऊंगा आपको, मैं तीन ट्रिक बताऊंगा ऐसी, ये तीनों ट्रिक बहुत खतरनाक है, बहुत धांसू ट्रिक है। आप वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। इससे पहले दोस्तों मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज मुझे सब्सक्राइब कर ले मेरे चैनल को और बेल आइकन पर प्रेस जरूर कर ले। और दोस्तों वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में आप टेक्निकल पॉइंट जरूर लिख दे। और दोस्तों आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो भी कर सकते हैं, आप स्क्रीन पर यूजर नेम देख रहे होंगे, आप इंस्टाग्राम पर सर्च कीजिए और मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहां पर मैं आपके सवालों के जवाब भी दे दूंगा। तो दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूं कि आप किस तरीके से ये सेटिंग करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको जाना होगा आपके जो सेटिंग का ऐप है उसमें जाना होगा। दोस्तों जैसे ही आप सेटिंग के ऐप में जाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको जाना होगा डेवलपर ऑप्शन। आप देखेंगे ये रहा डेवलपर ऑप्शंस, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको नीचे जाना है और नीचे जैसे ही जाओगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा। मैं अभी आपको बता देता हूँ कौन सा ऑप्शन मिलने वाला है आपको। यहाँ पर आप देखेंगे बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, ये ऑप्शन दिख रहा है, इसको यहाँ पर इस पर क्लिक करके नो बैकग्राउंड प्रोसेसेस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर आपको क्लिक कर देना है, क्योंकि दोस्तों जब ये नो बैकग्राउंड प्रोसेस कर दोगे तो आपके बैकग्राउंड में डेटा नहीं चलेगा, डेटा बिल्कुल भी नहीं चलेगा, बिल्कुल खत्म नहीं होगा, कोई भी ऐप का बैकग्राउंड बंद हो जाएगा बैकग्राउंड में चलना। तो यहाँ पर एक तो ये ट्रिक हुई। अब दोस्तों आप मैं आपको दूसरी ट्रिक बता देता हूँ। दूसरी ट्रिक क्या है दोस्तों, आप देखेंगे तो आप प्ले स्टोर पर जाइएगा। तो हम प्ले स्टोर पर जाएंगे दोस्तों। जैसे कि हम प्ले स्टोर पर गए, प्ले स्टोर पर जाने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर थ्री लाइंस दिख रही होंगी। इन थ्री लाइंस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर सेटिंग्स का ऑप्शन दिखेगा, ये देख सकते हैं, इस पर आपको क्लिक कर देना है। सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे ऑटो अपडेट एप्स ये लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर आप देखेंगे डोंट ऑटो अपडेट एप्स, ये इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर इन ऊपर वाले दो को छोड़ के नीचे वाले पर क्लिक कर देना है, डोंट ऑटो अपडेट एप्स। इससे क्या होगा दोस्तों कि आपके जो मोबाइल में ऐप है वो अपडेट नहीं होंगे जल्दी से, जल्दी से क्या अपडेट ही नहीं होंगे। जब आप चाहोगे उस ऐप को अपडेट करना चाहोगे तभी वो अपडेट होंगे, वरना अपने आप अपडेट नहीं होंगे। क्योंकि ये अपडेट होता है तो आपको पता भी नहीं चलता कि आपके मोबाइल में कब ऐप अपडेट हुआ है, कब डेटा खत्म हो गया। तो दोस्तों ये आपको यहाँ पर डोंट ऑटो अपडेट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में दोस्तों तीसरी ट्रिक ये है कि आपको जाना है व्हाट्सएप पर। तो हम व्हाट्सएप पर जाएंगे दोस्तों। जैसे कि हम व्हाट्सएप पर गए, व्हाट्सएप पर जाने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है। थ्री डॉट्स पर क्लिक करने के बाद में सेटिंग्स पर क्लिक करना है। दोस्तों सेटिंग्स पर क्लिक कर देंगे, उसके बाद में आप देखेंगे यहाँ पर डेटा एंड स्टोरेज यूजेज, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे व्हेन यूजिंग मोबाइल डेटा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इस तीनों को छोड़ देना है यहाँ पर। और दोस्तों यहाँ पर अब व्हेन यूजिंग मोबाइल डेटा पर नो मीडिया हो गया, यहाँ पर व्हेन कनेक्टेड ऑन वाईफाई, तो इसको इन दोनों को तो आप रहने दीजिएगा, लेकिन इस पर यहाँ पर इन सब पे क्लिक नहीं करना है। देख सकते हैं यहाँ पर क्लिक नहीं है, यदि क्लिक करोगे तो यहाँ पर ये नेट खाएगा, तो इस वजह से आपको इस पर यहाँ पर क्लिक नहीं करना है। तो दोस्तों ये तीन ट्रिक है, तीन ट्रिक बहुत धांसू है। इन तीनों ट्रिक को आपने अपना लिया तो दोस्तों आपके मोबाइल में इंटरनेट डेटा की कमी बिल्कुल भी नहीं आएगी। आई होप आपको वीडियो भी पसंद आई होगी, तो शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।